साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए आपके लिए सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण 360 डिग्री करंट अफेयर, यानी कि यहाँ पर आपको हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी, जिससे अगर उससे संबंधित कोई अन्य प्रश्न भी आपकी परीक्षा में देखने को मिलता है तो आप उसे बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता है करंट अफेयर का पैटर्न अब चेंज हो गया है, आपसे हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी मांगी जाती है और आप उस प्रश्न को तभी सॉल्व कर सकते हैं जब आपको उस प्रश्न के बारे में अधिक से अधिक जानकारी होगी। तो उसी पैटर्न को बेस बना करके हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए आज की करंट अफेयर। चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि आज के सेशन में क्या-क्या होने वाला है। आइए देखते हैं। तो टुडे सेशन की बात कर लेते हैं। सबसे पहले यस्टरडे का रिवीजन कराया जाएगा, यानी कल हमने जो आपको प्रश्न कराए हैं उनमें से रैंडमली तीन प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और आपको अपने आप को खुद ये जज करना है कि कल वाले प्रश्न आपको याद है अथवा नहीं याद है। जो महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे वही आपसे पूछे जाएंगे। उसके बाद today करंट अफेयर, यानी आज की जो भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होगी फुल डिटेल में जानकारी और फोटो के साथ में आपको दिखाई जाएगी। उसके बाद मध्य प्रदेश करंट अफेयर, यानी mp current affair के जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे वो आपको कराए जाएंगे। उसके बाद में static gk, जैसा कि आपको पता है हर एक परीक्षा में static gk आपको देखने को मिलती है, तो static gk के क्या-क्या महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं फुल डिटेल में जानकारी के साथ में आपको कराए जाएंगे। उसके बाद होमवर्क विद स्क्रीनशॉट, यानी कि कल हमने आपसे एक प्रश्न पूछा था जिसका जवाब जिन लोगों ने भी दिया होगा उनके नाम आज स्क्रीनशॉट के साथ में आपको दिखाई देंगे। उसके बाद टुडे होमवर्क, यानी कि आज हम आपसे एक प्रश्न पूछेंगे जिसका जवाब देने पर कल वाली वीडियो में आपका नाम भी आएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले रिवीजन कर लेते हैं। देखिए रिवीजन का पहला प्रश्न, तो सुशील कुमार को भारतीय रेलवे ने निलंबित कर दिया है। इन्हें पद्मश्री पुरस्कार कब दिया गया था? 2008 में, 2011 में, 2007 में या फिर 2010 में? चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर बी, यानी कि 2011 में सुशील कुमार को पद्मश्री पुरस्कार प्रदान किया गया था। और इस प्रश्न के बारे में पूरी जानकारी कल वाली वीडियो में हम आपको दे चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं रिवीजन के दूसरे प्रश्न की ओर। देखिए तो किस स्टेडियम का नाम बदल करके हॉकी के प्रसिद्ध खिलाड़ी बलवीर सिंह सीनियर के नाम पर रखा जाएगा? Motera stadium, Feroz Shah Kotla stadium, Mohali stadium या फिर ग्रीन पार्क स्टेडियम? आंसर देखते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि मोहाली स्टेडियम का नाम बदल करके बलवीर सिंह सीनियर के नाम पर रखा जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अभी हाल ही में सीबीआई के नए निदेशक कौन चुने गए हैं? सुबोध कुमार जायसवाल, दिनेश्वर शर्मा, अवनी आहूजा या फिर इनमें से कोई नहीं? सही आंसर है ए, यानी कि सुबोध कुमार जायसवाल को सीबीआई का नया निदेशक चुना गया है। तो ये हो गया आपका कल का रिवीजन। अब शुरुआत करते हैं टुडे करंट अफेयर, यानी कि 28 मई टुडे करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्न पूरी डिटेल में जानकारी के साथ में आपको कराए जाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सीधे चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। देखिए पहला प्रश्न, किस राज्य ने अभी हाल ही में लक्ष्मी भंडार परियोजना की शुरुआत की है? गुजरात, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश या फिर तमिलनाडु? चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर बी, यानी कि पश्चिम बंगाल ने अभी हाल ही में लक्ष्मी भंडार परियोजना की शुरुआत की है। अब ये लक्ष्मी भंडार परियोजना क्या है और अन्य कौन-कौन सी परियोजनाएं तम ये आ, ममता बनर्जी जी के द्वारा चालू की गई हैं, वो सारी जानकारी आइए आपको देते हैं। देखिए तो पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने अभी हाल ही में लक्ष्मी भंडार योजना का शुभारंभ किया है। मुख्य सचिव अल्पन बंदोपाध्याय की अध्यक्षता वाली समितियों के द्वारा लक्ष्मी भंडार परियोजना, छात्र क्रेडिट कार्ड पहल और राशन होम डिलीवरी योजना भी चालू की गई है। तो ये तीनों परियोजनाएं आपकी पश्चिम बंगाल से संबंधित हैं, आपको याद रखना है। लक्ष्मी भंडार परियोजना, छात्र क्रेडिट कार्ड परियोजना और राशन होम डिलीवरी परियोजना, ये तीनों जो हैं आपकी पश्चिम बंगाल से हैं। ठीक है, लक्ष्मी भंडार परियोजना के तहत गरीब परिवारों को सरकार की ओर से पाँच सौ रुपये का मासिक भत्ता मिलेगा। ठीक है, सभी गरीब परिवारों को। चलिए, पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है और मुख्यमंत्री कौन है? ममता बनर्जी जी हैं, जो अभी हाल ही में चुनाव जीत करके मुख्यमंत्री बनी है लगातार तीसरी बार। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए, देश की प्रथम महिला फ्लाइट टेस्ट इंजीनियर कौन बन गई हैं? बहुत महत्वपूर्ण यह प्रश्न है क्योंकि अवनी चतुर्वेदी वाला प्रश्न यहाँ पर लगातार एनटीपीसी में पूछा गया था, तो ये भी आपका कुछ ऐसा ही प्रश्न है और महत्वपूर्ण प्रश्न है क्योंकि पहली महिला बनी है तो आपकी परीक्षाओं में पूछा जा सकता है। शिवांगी शर्मा, अवनी चतुर्वेदी, आश्रिता वी ओलोटी या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि आश्रिता वी ओलेटी को देश की पहली महिला फ्लाइट टेस्ट इंजीनियर बनाया गया है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं, देखिए। तो भारतीय वायुसेना के एक अधिकारी ने वायुसेना टेस्ट पायलट स्कूल से देश की प्रथम महिला फ्लाइट टेस्ट इंजीनियर की स्नातक उपाधि प्राप्त की है। ठीक है, स्क्वाड्रन लीडर आश्रिता वी ओलोटी भारतीय वायुसेना की इस भूमिका के लिए योग्यता प्राप्त करने वाली प्रथम और एकमात्र महिला हैं। ठीक है, और आश्रिता कहाँ की रहने वाली हैं? तो याद रखिएगा आश्रिता कर्नाटक राज्य की रहने वाली हैं। तो तीनों प्रश्न आपको याद रखने हैं। पहली ऐसी महिला पायलट बन गई है जिन्होंने स्कूल से जो है फ्लाइट टेस्ट इंजीनियर की स्नातक उपाधि प्राप्त की है। ठीक है, अब यहाँ पर वर्तमान वायुसेना प्रमुख की बात कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पर वायुसेना की बात आई है, तो राकेश सिंह भदौरिया जो है वो वर्तमान में भारतीय वर्तमान वायुसेना के प्रमुख है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए, अभी हाल ही में सेहत ओपीडी पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? डॉक्टर हर्षवर्धन, राजनाथ सिंह, निर्मला सीतारमण या फिर दिग्विजय सिंह। चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि राजनाथ सिंह के द्वारा अभी हाल ही में सेहत ओपीडी पोर्टल चालू किया गया है। अब ये क्या है, आइए आपको पूरी जानकारी देते हैं। देखिए, तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 27 मई 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा ई स्वास्थ्य सहायता और टेली परामर्श पोर्टल ओपीडी को लॉन्च किया है। ये किसके लिए है ये भी आपको याद रखना है। देखिए, तो यह पोर्टल सशस्त्र बलों को टेलीमेडिसिन सेवाएं प्रदान करने में मदद करेगा, तो सशस्त्र बलों के लिए है। ठीक है, इसके द्वारा सेना, नौसेना, वायुसेना के पूर्व सेवाकर्मी और वर्तमान सेवाकर्मी ओपीडी सशस्त्र बलों के विशेष डॉक्टरों से टेली परामर्श कर सकते हैं। यानी कि जो लोग सेना में से रिटायर भी हो चुके हैं और जो अभी सेना में काम भी कर रहे हैं, तो वो लोग आराम से यहाँ पर जो है ओपीडी सेवाकर्मी जो है, डॉक्टर जो है, उनसे सहायता ले सकते हैं ऑनलाइन। ठीक है, इस पोर्टल के माध्यम से ओपीडी पोर्टल यहाँ पर लॉन्च किया गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए, तो भारत के किस पूर्व प्रधानमंत्री की पुण्यतिथि 27 मई को मनाई जाती है? लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू या फिर राजीव गांधी। चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर सी, यानी कि जवाहरलाल नेहरू की पुण्यतिथि 27 मई को मनाई जाती है। अब इनका जन्मदिवस कब मनाया जाता है और क्या-क्या महत्वपूर्ण हो सकता है इस प्रश्न से बनने वाले अन्य कोई कितने प्रश्न हो सकते हैं, आइए आपको कराते हैं। देखिए, तो 27 मई को भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की पुण्यतिथि है। उनका जन्म 14 नवंबर अठारह सौ नवासी को हुआ था। इस दिन को बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। तो ये भी आपका एक प्रश्न बन सकता है। भारत की आज़ादी की लड़ाई के दौरान पंडित नेहरू 9 बार जेल गए। कथित तौर पर उन्होंने तीन हज़ार दो सौ उनसठ दिन जो है वो जेल में बिताए थे, ठीक है। उन्होंने 1950 से लेकर के 1955 तक नोबेल शांति पुरस्कार के 11 नामांकन भी जीते थे, ठीक है। तो नामांकन जीते थे, ना कि नोबेल शांति पुरस्कार, याद रखिएगा। नामांकन को इन्होंने जो जीता था, 11 बार इनका नामांकन हुआ था, ठीक है। प्रथम योजना आयोग के अध्यक्ष भी कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू। जैसा कि आपको पता है, योजना आयोग का निर्माण 1950 में किया गया था। और आपको यह भी हमने बताया कि योजना आयोग का जो मुख्य होता है वो कौन होता है, तो जो करंट में प्रधानमंत्री होगा वही योजना आयोग का अध्यक्ष होता है। तो उस समय कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू उस समय अध्यक्ष थे, मतलब प्रधानमंत्री थे, तो वही अध्यक्ष बन गए, ठीक है। तो याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए, अंचिता शिउली किस खेल से संबंधित है? भारोत्तोलन, तीरंदाजी, क्रिकेट या फिर वॉलीबॉल? आइए देख लेते हैं सही आंसर, और ये प्रश्न क्यों हमारे लिए महत्वपूर्ण है वो भी आपको बता देंगे। देखिए सही आंसर है ए, यानी कि भारोत्तोलन से संबंधित है अंचिता शिउली। देखिए कुछ जानकारी इनके बारे में। देखिए तो भारतीय भारोत्तोलक अंचिता शिउली ने 26 मई 2021 को उज्बेकिस्तान में जूनियर विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप में 2021 में पुरुषों के 73 किलोग्राम वर्ग में रजत पदक जीता है। तो इनको सिल्वर मेडल मिला है। कहां पर? जो भी उज्बेकिस्तान में जूनियर विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप हुई है, ठीक है। तो चलिए अपने लिए महत्वपूर्ण है। वे कुल 313 किलोग्राम वजन उठाकर के दूसरे स्थान पर रहे। तो पहले स्थान पर कौन रहा? तो इंडोनेशिया के रिजकी ने स्वर्ण पदक के लिए तीन सौ उनचास किलोग्राम वजन उठाकर के विश्व रिकॉर्ड बनाया, ठीक है। तो दोनों लोगों का नाम आपको याद रखना है। एक तो अंचिता शिउली जो कि आपके भारत से हैं, ठीक है। इन्होंने ये तिहत्तर किलोग्राम वर्ग में 313 किलोग्राम वजन उठाकर के इन्होंने रजत पदक जीता है। और पहले स्थान पर इंडोनेशिया के रिजकी रहे हैं जिन्होंने तीन सौ उनचास किलोग्राम वजन को उठाया है, ठीक है, और एक विश्व रिकॉर्ड भी इन्होंने बनाया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए तो प्रसिद्ध ई कॉमर्स कंपनी अमेजन के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Daisy Jassy, Elon Musk, Andy Jassy या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं किसे अमेजन का नया सीईओ बनाया गया है। देखिए सही आंसर है सी, यानी कि एंडी जेसी को अमेजन का नया सीईओ नियुक्त किया जा रहा है। अगर एंडी जेसी को सीईओ नियुक्त किया जा रहा है तो अभी तक इसका सीईओ कौन था और अगर कोई था तो फिर वो कहाँ गए, ये सारी जानकारी आइए देखते हैं इस प्रश्न में। देखिए तो अमेजन कंपनी ने एक शेयर धारक बैठक में घोषणा की है कि एंडी जेसी आधिकारिक तौर पर 5 जुलाई को अमेजन के सीईओ बन जाएंगे, ठीक है। एंडी जेसी जो अमेजन वेब सर्विसेज के वर्तमान सीईओ हैं, फरवरी में पूरी कंपनी के सीईओ के रूप में जेफ बेजोस का स्थान लेंगे। तो फिर जेफ बेजोस कहां पर जा रहे हैं? तो याद रखिए बेजोस अमेजन की बोर्ड कार्यकारी के अधिकारी बनेंगे, ठीक है। तो जो बोर्ड कार्यकारी समिति है उसके अधिकारी कौन बनेंगे? तो उसके अधिकारी जेफ बेजोस बन जाएंगे और सीईओ कौन बनेंगे? तो जो एंडी जेसी हैं वो अब सीईओ बन जाएंगे, ठीक है। चलिए अमेजन की बात कर लेते हैं। तो अमेजन डॉट इंक की स्थापना 5 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को हुई थी। तो अमेजन का पूरा नाम क्या है? तो अमेजन डॉट कॉम इंक इसका पूरा नाम है, ठीक है। मुख्यालय कहां पर है? तो सिएटल वॉशिंगटन डीसी यूएसए में जो है अमेजन का मुख्यालय है, ठीक है। बड़ी कंपनी है तो याद रखिएगा इसका मुख्यालय भी आपसे पूछा जा सकता है, इसकी स्थापना कब हुई ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो 5 जुलाई उन्नीस को स्थापना, सिएटल वॉशिंगटन डीसी में इसका जो है मुख्यालय है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए अभी हाल ही में किस आईआईटी ने एक अनोखा डिटेक्टर फेस बस्टर बनाया है? IIT Kanpur, IIT Bengaluru, IIT Kharagpur या फिर आईआईटी रोपड़। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है डी, यानी कि आईआईटी रोपड़ ने अभी हाल ही में एक अनोखा डिटेक्टर फेस बस्टर बनाया है। अब ये क्या करेगा, आइए आपको जानकारी देते हैं। देखिए तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि आईआईटी रोपड़ और ऑस्ट्रेलिया के मोनाश विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने बिना किसी जानकारी के वर्चुअल कॉन्फ्रेंस में भाग लेने वाले धोखेबाजों की पहचान करने के लिए फेक बस्टर नाम का एक डिटेक्टर विकसित किया है। आप देखते हैं कहीं कहीं पे जैसे जूम या फिर स्काइप की जो है बैठक होती रहती है जूम के द्वारा, तो उसमें अचानक से ही कोई और आ जाता है जिसको यहाँ पर अनुमति नहीं होती है, वो भी आ जाता है। फिर वो मतलब एक अभी केस आपने देखा होगा पाकिस्तान वाले केस में कि पाकिस्तान की बैठक हो रही थी तो कोई बीच में आ गया और जय भोलेनाथ हर हर महादेव इनकी नारे लगाने लगा। तो ऐसे लोग जो है जो जूम की मीटिंग में अचानक से आ जाते हैं, जिनको बुलाया नहीं जाता है, इनको डिटेक्ट करने के लिए फेक बस्टर नाम से यहाँ पर एक जो है डिटेक्टर बनाया गया है, ठीक है। या सोशल मीडिया पर किसी को बदनाम करने या मजाक बनाने के लिए हेरफेर से किए गए चेहरों का भी पता लगा सकता है। जैसे कोई कोई फेसबुक पर किसी की आईडी हैक कर लेता है, ठीक है, आईडी कॉपी करके उसकी आईडी चला रहा है, तो इनको भी डिटेक्ट करने में ये फेस डिटेक्टर काम में आएगा, ठीक है। लोकप्रिय वेब कॉन्फ्रेंसिंग एप्लीकेशन स्काइप और जूम पर इसकी प्रभावशीलता के लिए परीक्षण किया गया। तो अभी जूम मीटिंग का आयोजन किया गया और इसमें इस फेस डिटेक्टर का प्रयोग किया गया, तो ये फेस डिटेक्टर बिल्कुल सही रहा है। तो याद रखिएगा इस फेस डिटेक्टर का नाम क्या है, तो फेक बस्टर नाम से ये डिटेक्टर बनाया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए तो यहाँ पर आपका today करंट अफेयर समाप्त होता है। यहाँ से स्टार्ट होता है आपका 28 मई मध्य प्रदेश करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्न, एमपी की सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है। आइए देखते हैं। तो हाल ही में शहरी एवं आवास मंत्रालय द्वारा जारी की गई स्मार्ट सिटी रैंकिंग में इंदौर शहर को कौन सा स्थान मिला है? पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा? तो पूरे भारत में इंदौर शहर को स्मार्ट सिटी की रैंकिंग में कौन सा स्थान मिला है, आइए देखते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि दूसरा स्थान मिला है पूरे भारत में स्मार्ट सिटी की रैंकिंग में। तो पहले स्थान पर कौन है, आइए देख लेते हैं। तो एमपी के लिए बड़े गर्व की बात है कि इंदौर स्मार्ट सिटी देश के 100 शहरों की तुलना में स्मार्ट सिटी रैंकिंग में दूसरे पायदान पर पहुंच गई है। फरवरी में इंदौर की रैंकिंग कितनी थी, सातवें नंबर पर थी फरवरी में। इतना अच्छा विकास किया उन लोगों ने, इंदौर वालों ने, कि आगे कितने पे, दूसरे नंबर पर। हाल ही में शहरी एवं आवास मंत्रालय द्वारा जारी की गई स्मार्ट रैंकिंग में भोपाल पहले स्थान पर है भाई, ठीक है। तो सौ शहर हैं पूरे भारत से चुने गए हैं, जिनमें पहले स्थान पर भोपाल है और दूसरे पर इंदौर है, यानी पहले और दूसरे दोनों नंबर पर मध्य प्रदेश का कब्जा है, ठीक है। और आपको ये तो पता ही है कि इंदौर जो है, जो सफाई में है, सफाई में नंबर एक पर है इंदौर, और विगत चार सालों से लगातार नंबर एक पर बना हुआ है कौन, इंदौर मध्य प्रदेश का, ठीक है। दूसरे स्थान पर आपका इंदौर है और तीसरे स्थान पर कौन है, सूरत जो है वो तीसरे स्थान पर स्मार्ट सिटी में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए तो मध्य प्रदेश में कोरोना वायरस की समाप्ति के लिए किल कोरोना फोर कब से कब तक चलाया जा रहा है? अब यहाँ पर किल कोरोना फोर अभियान यहाँ पर चलाया जा रहा है, तो सारी जानकारी आपको देंगे कि किल कोरोना वन कब चला, टू कब चला, थ्री कब चला और ये फोर कब से कब तक चल रहा है। देखिए, एक जुलाई से पंद्रह जुलाई दो हज़ार बीस, पच्चीस मई से इकतीस मई दो हज़ार इक्कीस, पच्चीस अप्रैल से नौ मई दो हज़ार इक्कीस या फिर नौ मई से पच्चीस मई दो हज़ार इक्कीस। चलिए आंसर देख लेते हैं इसका। सही आंसर है बी, यानी कि 25 मई से 31 मई 2021 के लिए किल कोरोना फोर अभियान यहां पर चलाया जा रहा है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। देखिए, तो मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान के निर्णय के अनुसार 31 मई 2021 तक संपूर्ण प्रदेश को कोरोना मुक्त करना है। ठीक है, इसके लिए विशेष रूप से किल कोरोना फोर अभियान यहां पर चलाया जा रहा है। किल कोरोना वन की बात कर लेते हैं तो किल कोरोना वन एक जुलाई से 15 जुलाई 2020 तक चलाया गया था। किल कोरोना टू, टू जो अभियान है वो 25 अप्रैल से 9 मई 2021 तक चलाया गया था और किल कोरोना थ्री अभियान जो है वो 9 मई से 25 मई 2021 तक यहाँ पर चलाया जाएगा। ठीक है, पच्चीस मई, नौ मई से पच्चीस मई तक चलाया गया था। ठीक है, और फोर कब चलाया जा रहा है तो फोर पच्चीस से लेकर के एक जुलाई तक चलाया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए, तो यहाँ से आपका static gk का शुरुआत हो रहा है। static gk सभी परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं static gk के महत्वपूर्ण प्रश्न। पहला प्रश्न देखिए, सारे प्रश्न परीक्षाओं में आए हुए हैं। देखिए, तो टेलीविजन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? Isaac Newton, Wright brothers, J L Baird या फिर कोल्ट के द्वारा। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर सी, यानी कि जे एल बेयर्ड के द्वारा टेलीविजन का आविष्कार किया गया था। अब ये कहाँ के वैज्ञानिक थे? तो जे एल बेयर्ड एक स्कॉटलैंड के आविष्कारक थे, इन्होंने टेलीविजन का आविष्कार किया था। तो कई बार परीक्षाओं में पूछा गया कि जे एल बेयर्ड कहाँ के जो है वैज्ञानिक थे, तो याद रखिएगा स्कॉटलैंड के वैज्ञानिक थे जे एल बेयर्ड, जिन्होंने टेलीविजन का आविष्कार किया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, वर्तमान लोकसभा में अधिकतम सीटों की संख्या कितनी है? 530, 552, 550 या फिर 245। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि पाँच सौ बावन अधिकतम सीटें हो सकती हैं, इससे ज़्यादा नहीं हो सकती। अब देखिए कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो लोकसभा को निम्न सदन कहते हैं, आपको पता ही होगा। वर्तमान में इसमें अधिकतम सीटों की संख्या पाँच सौ बावन है, जो उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के अनुसार है और दो हज़ार छब्बीस तक बनी रहेगी। तो उन्नीस सौ इकहत्तर में जो जनगणना की गई थी उसी के आधार पर अभी तक लोकसभा की सीटों का वितरण किया जा रहा है और दो हज़ार छब्बीस तक ये यथावत बनी रहेगी। फिर दो हज़ार छब्बीस में जो वापस से जनगणना होगी उसके आधार पर सीटों का जो है आवंटन किया जाएगा। अब ये उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के आधार पर क्यों बनाया गया, तो इसके पीछे बड़ी लंबी कहानी है। किसी दिन हम एक, एक अलग से वीडियो आपको बना करके बता देंगे, क्योंकि हो सकता है इंटरव्यू में पूछ सक-, पूछा जा सकता है या फिर कहीं कोई आपसे पूछ ही ले कि उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना को क्यों आधार बनाया है, तो ये सार-, सारी जानकारी हम एक छोटी सी वीडियो बना करके आपको बता देंगे। बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है, ठीक है, किसी ना किसी दिन हम वीडियो लेकर के आएंगे इसके ऊपर भी। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, तो चार मीनार कहाँ पर स्थित है भारत में? हैदराबाद, दिल्ली, आगरा या फिर तिरुवनंतपुरम? आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर ए यानी कि हैदराबाद में चार मीनार स्थित है। किसने बनवाया था? देखिए तो चार मीनार का निर्माण पंद्रह सौ इक्यानवे में कुली कुतुब कुतुब शाह के द्वारा करवाया गया था। यह तेलंगाना की हैदराबाद नामक स्थान पर स्थित है। ठीक है, तो याद रखिए हैदराबाद कहाँ पर है? तेलंगाना में। कुली कुतुब शाह ने बनवाया। कब बनवाया? पंद्रह सौ इक्यानवे में बनवाया था चार मीनार। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए कल के प्रश्न की बात कर लेते हैं। कल हमने आपसे पूछा था कि सचिन तेंदुलकर ने विश्व का पहला दोहरा शतक किस स्टेडियम में लगाया था। सही आंसर है रूप सिंह स्टेडियम ग्वालियर। किस किसने सही आंसर दिया आइए देख लेते हैं। तो प्रमीला प्रजापति इन्होंने बताया 2010 में श्रीलंका के विरुद्ध साउथ अफ्रीका के साउथ अफ्रीका के रूप सिंह स्टेडियम यानी कि ग्वालियर के रूप, रूप सिंह स्टेडियम इन्होंने साउथ अफ्रीका के विरुद्ध में जो है दोहरा शतक लगाया था। और प्रमीला प्रजापति काफ़ी दिनों बाद आप दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद हरीश बाबू ने बिल्कुल सही आंसर बताया है, दीप्ति द्विवेदी ने बिल्कुल सही आंसर बताया है, साक्षी चौबे ने बिल्कुल सही आंसर बताया है, देव शर्मा ने बिल्कुल सही बताया है, सचिन पाराशर ने बिल्कुल सही बताया है, उसका शिल्पा वाखेड़े ने बिल्कुल सही जानकारी दी, साक्षी द्विवेदी ने बताया है ग्वालियर, अंबुज शुक्ला ने बिल्कुल सही आंसर बताया है, पूजा दांगी ने बिल्कुल सही आंसर बताया ग्वालियर, संध्या स्वामी ने बिल्कुल सही आंसर बताया और शैलन चौधरी ने काफ़ी अच्छी यहाँ पर जानकारी दी है इस प्रश्न के बारे में। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, आप लोग लगातार कमेंट करते रहते हैं जिससे हमको भी अच्छा लगता है, हमको भी कुछ नया करने की यहाँ पर मतलब जिज्ञासा उत्पन्न होती है आप सब लोगों के लिए। तो हमारी मेहनत का यही फल है, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक जरूर कीजिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सेशन। देखिए तो आज का आपका प्रश्न है जिसे आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, चुनाव आयोग का वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है। प्रश्न एक बार फिर से देख लीजिए, चुनाव आयोग का वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है। और ये प्रश्न पूछने के पीछे एक कारण है, क्योंकि अभी चुनाव आयोग चर्चा में बना हुआ है कि कोरोना फैलाने में जो है ऐसा माना जा रहा है कि चुनाव आयोग का बड़ा बहुत बड़ा हाथ है यहाँ पर, मतलब कि यूपी में जो है चुनाव कराए गए हैं, जो आपके पंचायती चुनाव है, तो इसमें बड़ा मतलब कि आरोप लगाए जा रहे हैं चुनाव आयोग के ऊपर। इसीलिए हमने आपसे प्रश्न पूछा है, क्योंकि पूछा जा सकता है परीक्षा में कि चुनाव आयोग का वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है। ठीक है, चलिए उससे पहले हम आपको बता दें, रोज साढ़े बारह बजे mppSC वालों के लिए हम प्रैक्टिस सेट लेकर के आते हैं। इससे पहले रोबोटिक्स एंड स्पेस का प्रैक्टिस सेट लेकर के आए हैं। ठीक है, उससे पहले हम आपके लिए भूगोल ज्योग्राफी का लगातार प्रैक्टिस सेट लेकर के आते रहते हैं। ठीक है, तो ये वीडियो आपको पसंद है, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए। जल्द ही मिलते हैं दोपहर में साढ़े बारह बजे प्रैक्टिस सेट वाले सेट में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।